रामधारी खंड वन डिक्टेशन नवासी नब्वे डिक्टेशन सुरू होगी तीन सेकंड बाद इस्टार्ट अध्यच महुदै मैं आसा करता हूँ कि इस सदन के लिए यह अंतिम आउसर होगा जबकि इस समिनान में इस आधार पर यह संसोधन करने का अउसर आया है इसलिए मैं आसा करता हूँ कि इसकी जड़ में जाने के लिए हमारे सदन को और सरकार को एक हिम्मत होगी हिम्मत की बात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हम में से अधिकांस लोग इसी समाज में आते हैं और हम जानते हैं कि जिनके हाथ में संपत्ती है उनी के द्वारा यह अचूत और छूत का रोग फैला हुआ है यह वर्णास्रम धर्म नहीं है हमारे यहां यह धर्णास्रम धर्म है संपत्ती पर अधारित है और इसके लिए मैं इतनी ही आसा कर लेता हूँ कि आज अभी जो देश के विभिन भागों में जमीन कुछ हातों में केंदित है जब तक जमीन के एक अधिकार को हम नहीं तोड़ सकेंगे जो कुछ लोग सैकड़ों और हजारों एकड़ रखे हुए हैं जिनमें अधिकांस सदस भी इस सदन में समलित है तब तक यह समस्या हल नहीं होगी इसलिए मैं यह कह रहा हूँ कि सदन को भी हिम्मत होगी कि आज जिस तरह से हमने लगभग एक मत से इसको स्युकार किया है भूमी सुधार का प्रस्ण जिसकी चर्चा उठी है और हम उठाएंगे कि जो जोतने वाला है जो खेत पर महनत करता है जिसमें सौ प्रतीसत हरिजन तो है ही आदिवासी भी है तो जो महनत करता है जमीन पर उसका अधिकार होगा सदन को यह हिम्मत होगी कि वह इस चीज को करे यह मैं आसा करता हूँ और नहीं होगी तो मैं समस्ता हूँ कि यह हमारे लिए एक ढकोसला होगा यही आग्रे मैं सभी लोगों से करता हूँ कि भूमी के प्रस्ण को सुधारे बिना अच्छूतो धार नहीं होने वाला है और ना राश्ट्य उत्थान होने वाला है मैं चाहता हूँ कि वैसान्ती से हो इसलिए मैं यह आग्रे कर रहा हूँ नहीं तो असान्ती फूटेगी लेकिन हम चाहते हैं कि सान्ती से हो इसलिए मैं फिर अग्रे कर रहा हूँ कि दल और पार्टी की दिवार तोड़ कर हम इस प्रस्ण को लें और केंद्य सरकार भी हिम्मत करें प्रधान मंत्री प्रतिच्छा में ना रहे की कुछ और लोग इधर से चले जाएंगे तो वै करेगी और लोग जाएंगे तो वै कठनाई में फस जाएगी इसलिए मैं कह रहा हूँ कि यह आउसर है अध्धच महोदय वै हिम्मत करें जिससे देश में जमीन जोतने वाले को मिले और जो महनत नहीं करते उनसे जमीन लेकर उनका बटवारा कर दिया जाए मुझे आशर हुआ जब मैंने इस प्रतिवेदन को आरंब से अंत तक देखने की कोशिस की और इसमें अंगरेजी का इतना समर्थन मेरी समझ के बाहर की बात थी अंगरेजी के समर्थन के साथ रोमन लिपी तक का समर्थन किया गया है जब हमारे समिधान में देवनागरी लिपी को राष्ट लिपी माना गया है और आज भी हिंदी देवनागरी लिपी में लिखी जाती है मराथी देवनागरी लिपी में लिखी जाती है अन्य भासाएं अपनी अपनी लिपी में लिखी जाती है रोमन लिपी के लिए इस सायों की रिपोर्ट में किस प्रकार कहा गया है रोमन लिपी की बात कैसे इसमें आई यह मैं कम से कम नहीं समझ पाया पर एक बात देखने योग है की अंग्रेजी का इतना समर्थन होने के बाद भी और कई विदेशी विशेशग इस आयोग के सदस होने पर भी अंत में उन्होंने भी माना की अन्तो गत्वा सिच्चा का माध्यम प्रादेशिक भासाएं होंगी आयोग को यह मानना पड़ा की अंग्रेजी के माध्यम रहने से देश की हानी हो रही है और संसार के किसी भी देश में ऐसी इस्तिती नहीं है आयोग स्वैम इस बात को सिवकार करता है कि इस प्रकार विदेशी भासा के माध्यम से हमारे देश की कितनी हानी हो रही है मैं त्री सूत्री भासा फार्मूले का समर्थक हूँ हिंदी साहित समेलन जो हिंदी की सर्वमान्य संस्ता है जिसका इस समय मैं अध्यच हूँ उस समेलन ने भी त्री भासा फार्मूले को सिकार किया जदे पी हम या उचिस समझते थे कि दूई भासा फर्मूला रहता एक मातर भासा और दूसरी राश्ट भासा लेकिन हमें इस बात का भय था कि यदी दूई भासा फर्मूला रहेगा तो मातर भासा और अंग्रेजी रहेगी इसलिए हमने विवस होकर प्रेम से नहीं उत्साह से नहीं बलकि लाचार होकर त्री भासा फार्मूला स्युकार किया कि मात्र भासा रहे हिंदी रहे और तीसरी भासा अंग्रेजी या कोई भी दूसरी भासा रह सकती है कहा जा सकता है कि हमारे यहां अभी इसनात कोत्तर पढ़ाई के लिए पर्याप्त साहित्य नहीं है बड़ी गलत बात है यह अभी सरकार के दौरा ही कुछ महीने पहले यहां पर एक प्रदरसनी हुई थी उस प्रदरसनी से यह बात इस पश्ट है कि हमारे यहां पर वग्यानिक और सास्त्रिय विशियों पर भी कम से कम हिंदी में परियाप्त पुस्तके हैं स्टाप